स्वागत है आप सभी का आपके अपने ही YouTube channel Ncert Platform पर। आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं UP Police Jail Warden एवं fireman भर्ती परीक्षा 2020 की जो परीक्षा हुई थी 19 और 20 दिसंबर को दो दो शिफ्ट में, तो हमने उसके जीएस और हिंदी सेक्शन को रिव्यू किया और हमने आपको आंसर की प्रोवाइड कराई। और अब हम बात करने वाले हैं इसके संभावित कट ऑफ के बारे में और बेहद बहुत सारे मुद्दों के बारे में जानेंगे कि नेगेटिव मार्किंग नहीं रहेगी या रहेगी या फिर नॉर्मलाइजेशन होगा या नहीं होगा, तो इस बारे में हम डिटेल में बात करने वाले हैं। यदि अभी तक हमारी आपने वीडियो नहीं देखी है हिंदी या जीएस वाली कोई भी, तो प्लेलिस्ट में जाकर आप उसे देख सकते हैं। पहले तो बात करते हैं उपस्थित अभ्यर्थी। उपस्थित अभ्यर्थियों की संख्या लगभग 50 से 55 प्रतिशत थी, क्योंकि सेंटर्स काफ़ी दूर गए थे। सेंटर्स दूर गए थे, 400 से 500 किलोमीटर दूर गए थे सेंटर्स। और अभी साधन भी इतने नहीं चल रहे हैं, रेलवे वगैरह की कम सुविधाएं हैं, इस वजह से उपस्थित अभ्यर्थियों की संख्या काफ़ी कम रही। तो ये भी एक मेजर फैक्टर रहा कि बच्चे की संख्या कम रही तो कट ऑफ कैसी जाएगी। केवल वही बच्चे मेरे हिसाब से पेपर देने गए थे जिनकी तैयारी थी। अगली बात करते हैं नेगेटिव मार्किंग। जब फॉर्म भरा गया तो उसमें कहा गया कि नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी, हैं। उसके बाद 12 दिसंबर को नोटिस आया कि नेगेटिव मार्किंग होगी, कोई बात नहीं। फिर जब एडमिट कार्ड आया उसमें दिया हुआ था कि नेगेटिव मार्किंग होगी, कितनी होगी वो भी दिया हुआ था, एक बटे चार की होगी। लेकिन जब पेपर आया तो पेपर पर लिखा था कि नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी, ऐसा कुछ नहीं लिखा था, उस पर नेगेटिव मार्किंग का जिक्र नहीं था। तो इस तरीके से इसमें बहुत लंबा पेच फंसने वाला है नेगेटिव मार्किंग को लेकर। अब अगर नेगेटिव मार्किंग होती है तो जो ना ना होने के पक्ष में हैं वो कोर्ट जाएंगे, और अगर नहीं होती है तो नेगेटिव मार्किंग होने के पक्ष वाले जाएंगे। तो इस तरीके से ये काफ़ी झंझट भरा रहेगा, इसका फैसला कोर्ट ही करेगा आगे चलकर। और नॉर्मलाइजेशन की यदि हम बात करें तो नॉर्मलाइजेशन तो होना चाहिए, क्योंकि पेपर चार शिफ्ट में हुआ है और नॉर्मलाइजेशन से क्या होता है कि पेपर बैलेंस हो जाता है कि कौन सा हार्ड रहा कौन सा कम रहा। तो इस तरीके से नॉर्मलाइजेशन होकर अगर जिनका पेपर पेपर हार्ड रहा उनको इसका फ़ायदा मिल जाता है कि उनका नॉर्मलाइजेशन हो जाता है और उनके मार्क्स बढ़ जाते हैं, तो नॉर्मलाइजेशन होगा। अगला प्रश्न, अगला देखते हैं क्या है। पहले तो देख लेते हैं नेगेटिव मार्किंग होगी तो कट ऑफ कम जाएगी। नेगेटिव मार्किंग होने पर कट ऑफ कम जाएगी। तो कट ऑफ की हमने जो रेंज तैयार की है, एक तरीके से मैंने पेपर देखा जिसमें रीजनिंग का पोर्शन काफ़ी हार्ड था, हिंदी में भी कुछ क्वेश्चन ऐसे थे जैसे साहित्य अकादमी से रिलेटेड उन्होंने बहुत अंदर तक की बातें पूछ ली थी।
और जीएस में भी कुछ पुलिस अकादमी वगैरह के काफ़ी डीप क्वेश्चन थे, मानवाधिकार परिषद से थे। तो इस प्रकार के प्रश्नों को देखकर मेरा ये मानना है जो कट ऑफ जाएगी वो कम से कम इतनी रेंज रहनी चाहिए। जनरल के लिए मेल कैंडिडेट की 178 से एक सौ बयासी निगेटिव मार्किंग होने पर होने पर बात कर रहे हैं हम। इस तरीके 170 से एक सौ छिहत्तर फीमेल जनरल और 171 से 177 मेल ओबीसी, एक सौ अड़सठ से एक सौ बहत्तर फीमेल ओबीसी, एससी एक सौ पैंसठ से एक सौ सत्तर पुरुष की, साठ से एक सौ पैंसठ महिला की, और एसटी में 150 से 155 और फीमेल की 140 से 150 जा सकती है निगेटिव मार्किंग होने पर। और एक्स सर्विसमैन की 90 से 100 उनका तो काफ़ी कम नंबर पर हो जाता है। अगर निगेटिव मार्किंग नहीं हुई तो ये रेंज बढ़ जाएगी, क्योंकि जो गलत हो रहे थे प्रश्न उनके नंबर नहीं कटेंगे और रेंज बढ़ जाएगी। कंपटीशन आप ये मत सोचिए कि उपस्थित कम रहे हैं तो कंपटीशन कम है, लेकिन केवल परीक्षा वही देने गए थे जिनकी तैयारी थी। तो ये मेजर फैक्टर है कि आप ये मत सोचना कि उपस्थिति कम रही तो कट ऑफ कम जाएगी, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। जनरल जनरल की 180 से पचासी जाएगी अगर कट ऑफ नहीं हुई तो, 175 से 180 महिलाओं की जाएगी। 300 में से जो मार्क्स दिए हुए हैं, 170 से 175 ओबीसी पुरुष की और 160 से 175 फीमेल की। यहाँ पर 165 होना चाहिए मेरे हिसाब से, क्योंकि पाँच नंबर हम ऊपर नीचे लेकर चलते हैं, ये इसी से रेंज तैयार करते हैं ना, इस वजह से हमारा मानना है इस तरीके से संभावित कट ऑफ है। बाकी तो अब रिजल्ट आने पर ही पता चलेगा। एससी की एक सौ बासठ से एक सौ बहत्तर और फीमेल की एक सौ बासठ से एक सौ अड़सठ। अगला यहाँ पर एक सौ बावन से एक सौ अट्ठावन हो सकता है, एक सौ बावन से एक सौ अट्ठावन। एस टी की एक सौ पचपन से एक सौ साठ और एक सौ पचास से एक सौ पचपन महिला एस टी की। तो इस तरीके से एस टी की तो काफ़ी कम जाने वाली है। एक्स सर्विसमैन इतने ज़्यादा अंतर नहीं आएगा, क्योंकि इनका जितने भी ये करके आए होंगे नब्बे से अगर ऊपर हैं तो निगेटिव मार्किंग हो या ना हो इनका ये क्लियर हो जाएगा। तो इसी डिस्कशन के साथ मैं वीडियो को समाप्त करता हूँ। यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को अभी से सब्सक्राइब करें। अगर कोई जानना चाहते हैं तो कमेंट अवश्य करें। धन्यवाद।